हाई गाईज वल्कम बेक टो मैं चानल रिचेश मेरा व्लॉग और मैं हूँ इच्छा अभी बज़ रहे हैं शाम को पांच और मुझे अभी एक पार्सल रिसीव हुआ है तो वो पार्सल है यह और्गनिक हार्वेस्ट का जो कि मैंने अभी ओपन करके देख लिया और उसके ब मुझे लगा था कि मुझे सिफ फेस्ट सीरम ही रिसीव होगा बट उसमें प्लस करके यह फेस्टल कीड भी लिखी भी थी बट मुझे लगाने था कि आएगा और ऐसा क्यूं यह मैं आपको बता है कि यह जो और्गनिक हार्वेस्ट के जो प्रोड़क्स हैं वो मैंने कैसे म मिला हुआ था कि मुझे वन रुपीस में प्रोड़क्स रिसीव हो का कि आजीव लगा रहा होगा कि मिलता है तो मैं आपको बता दू कि आप कोल भी प्रोड़क्स मंगा होगे उसकी सिपिंग चार्ज भी होगे एं प्रोड़क्स एं रुपै का निग मैं यह दोनों के और 1.99 ही पे किया है और इसके MRP की बात करो तो सीरम में इसके MRP दी हुई है 699 एंड शर्किट में MRP दी हुई है 345 अगर मुझे टू प्रोड़क्स औल्ली वन रूपीज में मिला है मिल्स मुझे सिप्पिंग चार्ज मिलां के 1.99 में रिसे बुआ है तो कितना प्रोफिट है इसे लेने में इसमें आप लोगों को एक एक करके ओपन करके भी दिखा देती हूँ तो यह है फेस सीरम तो इसे ओपन करने के बाद यह कुछ इस तरीके से है आप देख सकते हो यह एक ब्राइटनिक फेस सीरम है और इसमें विटामिन सी भी है सबसे में बात यह 100% और्गनिक है तो गाइस मैं आपको इसे यूज करके भी दिखा देती हूँ तो यह कुछ इस तरीके से है सकत में इसिलियths करद़े स कतादएर का पर वे कुछ आपको धर सोखें लिखाएशWe आपको तरीके सामी खो भी भी है स्थाबbetween ऑचर क्लेघट रभ़निक यह सुछ यह वसमें युछनिक लेगनिक है वा सबसुछ 집कर जानिक हैंक बड़र है तो मुझे डेली यूज करने के बाद ही पता चलेगा बट मैं आपको बता दू कि मैंने इसके पहले भी बहुत साथे फेस सीरम ट्राइ किये हैं बट वो थोड़े ना ओईली से होते हैं उसका टेक्स्चर ना ओईली होता है तो लगाने के बाद थोड़ा ओईल लगता है बट इसे यूज करने के बाद ही पता चलेगा कि इसका रिजल्ट क्या होता है बट मैं आपको बता देते हूं कि इसके अंदर हमें क्या-क्या मिल जाता है पहले क्लेंजर उसके बाद मिलता है फेस स्कुर्ब दैन मिलता है मसाज जेल फोर्ट नमबर में है मसाज क्रीम एंड ला तक फर्स टाइम ओडर किया है तो मुझे नहीं पता कि इसका रिजल्ट कैसा होगा बट मैं जब भी फेशल कि यूज करूंगी तो मैं आप लोगों के साथ जरूर इसका रिजल्ट शेयर करूंगी अगर आप इसे और करना चाहते हो तो आप और गनिक हार्वेस्ट के वेब बारिश होनी स्टार्ट हो गई अब वापस से धूप निकल रहा है सब दो मिनट बादिश होई और उसके बाद वापस से धूप निकल गया गाईज आजकर सच में मौशम का तो कुछ भरोसा ही नहीं है एक मिनट में बारिश हो जाती है एक मिनट में फिर दूप निकल जाता है आज ना मुझे थोड़ा सा काम है तो आज मुझे बाहा जाना है गाईज अभी हो चुका है पानी बंद तो मैं जाने वाली थी जिस काम से तो मैं जाती हूँ क्योंकि मुझे पास में ही काम है तो थोड़े दिल में मैं वापस आ जाऊंगी तो जाने से पहले मैं अपना पूजा पाट कर लेती हूँ तो गाईज यहां पर मैं रेडी हो चुकी हूँ और मैंने सिंपल सा कुर्टा और प्लाजो पैना हुआ है क्योंकि मुझे थोड़ा से काम के लिए ही बाहर जाना था यहां पर मैंने अपना स्काप बान लिया है और मैं जा रही हूँ नीचे तो यह मेरी गाड़ी है जिसे अभी मैंने यूज नहीं किया तो पूरी धूर लग चुकी है तो गाईज मैं आ चुकी हूँ घर अब मैं करती हूँ ड्रेस चेंज और उसके बाद आप लोग से मिलती हूँ रेडी हो चुका है और आज मैंने बनाई एक कठली सबजी तो आज का व्लोग मैं यहीं पेहन करती हूँ मिलते हैं कल के व्लोग पे बाई गाईज